पूरा एपिसोड देखने के लिए सुनी ले वैब डाउनलोड करें कुछ नहीं हमारे बीच क्या सब ठीक हो जाएगा क्या उन्होंने जो किया वह सब वापस हो जाएगा क्या मैं अपने मम्मी डैडी की बीटी हो जाओंगी फिर से नहीं ना मिक्रम ऐसा नहीं है और नहीं होगा इधर आ और देख खुद को इस शीशे में राधी कुछ से नजरे मिला और बता कि किसका फाइदा हो रहा है राधी बोल इससे किसका फाइदा होगा बता राधी क्या चाहती है तू जो कुछ भी तेरे दिल में है बोल राधी बोलो दी बोलो बोलो अराधना बोलो बता क्या चाहती है तू मैं यह चाहती हूँ कि वो कहे कि मैंने अपने बॉस को सिद्यूस करने की कोशिस नहीं की तो यह I hate him B I hate him देखो तुम्हारे दोस्त का असर क्या बना दिया इसे चीजे तोड़ने लगी है यह अब Sorry और कुछ तोड़ना है अब आगे क्या करना है रियांच से सब के सामने बुलवाना चाहते हूँ कि वो गलत है मैं यह चाहती हूँ कि कि वो मेरे ममी डाडी के पास जाके बोले कि अराधना की कोई गलती नहीं थी मैंने अराधना पे गलत इल्जाम लगाया मैं बस उसे बद्ला लेना चाहता था मैं चाहती हूँ कि वो सब के सामने आके यह कहे कि उसमें अपनी जलन के लिए मेरी जिंदकी में आग लगाती है अपना अपना होता है और पराया पराया आकर निकली तो तुम अपने पाकिस तुम हमारी पेटी नहीं हो अमारा खूद नहीं हो कल जाओ इस गर से गंदा खूद आकर गंदा होता है अज अंपने सर्माज जी और मिच्द साप घर छले ग talked उसे माफी मांगी ही एक अब क्या करेंगे वच्ति माफीक तो माँग नहीं थी ना बहुत बढ़िया काम कर आपने जो समाज से माफी मांगी ही बहुत बढ़िया कर आ अखिरे समाज और दुनिया से ही तो आपका रिष्टा है, इन सब से माफी माग ली पर मुझ से? मुझ से कौन माफी मागेगा? आज आपने मुझ से मेरी बेटी चीन ली. दी, तुम ये बहुत अच्छा कर रही हो. और मायं के नेचर को तुम माम ताट पहले से जानते हैं. और जब वो कृष्टन के मुझ से सुनेंगे कि तुम ने ये सब उसकी भेहन के लिए किया है, तो देखना, उनका अच्छा भी थंडा हो जाएगा. और फिर क्या होगा? क्या मेरी ममा मेरी अपनी हो जाएगी? मिस्स सहान, मेरी सगी ममा बन जाएगी? नहीं न जागृते? ये सच मेरी लाइफ का ऐसा सच है जो? कोई भी सफाई किसी भी स्टोरी से नहीं बदलेगा. बोले ना, डॉक्टर साब, इस इज़त भरे नाम से जब दुनिया आपको बुलाती है, तब अच्छा लगता है आपको. समाज में अपनी जगा का अंदाजा होता है, है न? यही आपकी पूंजी है, और मेरी पूंजी? मैंने क्या खमाया? मेरी बेटियां. और आपने मुझ से मेरी एक बेटी छीन ली. दी, तुम उनका खून नहीं हो, पर तुम उनकी बेटी हो, और यही बात तुम्हें याद रखनी है. और रही बात मॉम डैड की तो वो तुम्हारे बिना ना खा सकते ना उठ सकते और नहीं जी सकते हैं. दी, यह सब बात से एक तुफान है, इसे फ्लीज पास होने दू. धंगया तुफान, और उजडग ऐसा हूँ. मेरी दिहार मानने वालों में इसे नहीं है, तुम कब सर्ट गिवप करने लगी है? जाक्रती. कहानी का एक हिस्सा ये भी है ना दी. और मुझे लगता है कि एक हिस्सा मैं सामने ला सकती हूँ. जिस दिन अराधना को मैंने अपनी गोद में लिया, पहली बार तब से लेके आज तक आपने हमेशा मुझे उस गलती का अहसास दिलाया है. जब अराधना अच्छी, तो आपकी बेटी. और जब बुरी, तो मेरी गलती. अब हमेशा कहते हैं, अराधना मेरी बेटी है, मैं बहुत प्यार करता उससे. पर एक मल के लिए भी आपने मुझे ये कभी मूलने नहीं दिया कि वो कौन है, वो कहां से आई है? शाहिद आपके लिए असान होगा ये. एक पिता के लिए ये फर्क असान होगा. पर मैं तो एक मा हूँ. मेरे लिए अराधना मेरा सब कुछ थी, मुझे मा उसने मनाया, मुझे मा का दरजा उसने दिया. वो भले मेरे कोक से नहीं आई थी, तो मेरे दिल से आई थी. वक्ती मैं समझता हो लेकिन अब नहीं समझ सकते. अगर यही गलती जागरो जी करती तो, तो क्या करते आप? उसे भी घर से बाहर निकाल देते आप? नहीं ना? यह उसे भी परवरिश और खून के लेक्चर जाड़ते. दी, कुछ तिन पहले एक चिट्टी आई थी, ममा के नाम से. पता नहीं कोई मिम्मी थी. अब कौन नहीं है मिम्मी? और ममा को क्यों लिख रही है? और पता है दी, मैंने ममा से पूछा तो, वो ऐसे गप रही जैसे पता नहीं. तो हो सकता है कि उस चिट्टी में कोई क्लू क्यों हो? यानि उसमें अरादा की रियल मॉम या जो भी वह अरत है उसके बार में इन्फोमेशन मिल सकती है. ममा ने वो चिट्टी चुबा दी या फेक दी. लिकिन दी, मैं पता लगाउंगी. उफान में तुमारी जिंदेगी के जो जो हिससे बिकर है न उसे समेटने का व समाज में आपकी इजट मेरी ममता से बढ़के है आपने मुझसे मेरी एक बेटी चीन लिए. आपने जो किया है वो कभी ठीक नहीं होगा. किसी भी माफी से नहीं होगा. आपने मुझसे मेरी एक बेटी चीन लिए. मुझसे माफी कौन मांगेगा? मेटी, मैंने भी खोई यह भगती, लेकिन मैं माफी नहीं महाँगोगा ठीकि उसने जो किया है, वो माफी के कबि... दी, आप ये कृष्णन और ग्रेवती से बात करिये, ये मयंग का सच सामने लाओ और मैं, मैं आपकी रियल, आपको जनम देनी वाली मॉम को ढुमती हूँ तो सच में मेरी बेहन है पीछा चुरवा के तो देखो, मैं कहीं नहीं जाने वाली हूँ क्यों आयों याप अंकल मैं अपसे माफी मांगता हूँ तेकि जो हुआ वो सही नहीं हूँ लेकिन मैं ये समने ही किया मैंने अपने ओफिस में इंबेसिगेशन करवाया है जिसने भी किया है ना, I promise मैं ना उसो छोड़ूँगा नहीं उसे कोई फरक नहीं पड़ता और हमें तुम्हारे माफी की जरुवत नहीं है ये वीडियो जिसकिसी ने भी लीक किया हूँ बना तो तुम दोनों की वज़े से हम लोग ने जो देखा उसे हम अंदेखा नहीं कर सकते जो कुछ हुआ, तुमने किया अरादना ने किया अंकल आप सही कह दे जो हुआए उसे मैं डेनाई नहीं कर सकता लेकिन जिसने भी ये किया है मैं उसे अपने चानल पर माफी जरूर मंभा सकता हूँ और मैं वादा करता हूँ अन्ना मैंसे चाहे चोटकर क्यों जा रहे है अरादना के साथ ना बड़ा केस हो गया है I want to help her अखिर उसने मेरे कितनी help किया बट चब she needed You don't understand तुम उस सटकू boss को नहीं जानती उसने मुझे जान से मागना का धंकी दिया मुझे नहीं बता कि वो अरादना को ऐसे एक्पॉस करने के चकर में क्यों तुम बस चलो मेरे साथ मैं मैं चाहता हूँ कि तुम इन सब चीज में इंवाल्ड ना हो बड़ा तसकम गाड़ी में बैटो अभी के अभी उजाधी ये तो लॉक्ट है पर ताला लगा के निखल गए पर क्यो अव्यस एना राधी अव्यस एना राधी ड़गा रेंच के गुस्ते सो अड़पोग भागा होगा क्यों किया तुम ने रे वेर वेर यू वेर यू इद ये नोट सी मैं मिस्ट कॉल्स रे रोखना होगा ये तुम ने की है तुम ने की है अट्यो आश्यो ए? अश्यूस 2015 वो चिप मैने तेरे को दी थी इसे वीडियो है? इसी कोई भी कॉपी नहीं है जितना दिखाना था दिखा दिया इसे डिस्ट्रोई कर दो काह था डिस्ट्रोई कर दो लीक ऐसे होई? तुझे लगता कि रे तुम मुझे ब्लेम कर गाया है? रेली? अफकोर्स ब्लेम नहीं कर रहा हूँ बोल रहा हूँ वो वीडियो से तेरे पास थी